हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं raj yadav और एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है smart CG update YouTube channel पर। दोस्तों, आज के इस महत्वपूर्ण वीडियो में हम देखेंगे 1400 पदों पर उच्च शिक्षा विभाग में भर्ती की जाने की बात की जा रही है और इस संबंध में जो है छत्तीसगढ़ के उच्च शिक्षा मंत्री जी ने क्या कहा हुआ है उसके बारे में पूरी जानकारी हम लोग देखेंगे। जी हाँ, 1400 पदों पर जो है लगभग अगले साल तक भर्ती होने की पूरी पूरी संभावना है और इसमें से लगभग 600 पदों पर बहुत ही जल्द भर्तियां होने ही वाली है। ठीक है, इसके अलावा हम देखेंगे कि cgtet में जो नकल प्रकरण का मामला चल रहा है उस उस संबंध में क्या कार्यवाही की जा रही है उसके बारे में पूरी जानकारी देखेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो पूरी पूरी जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा। साथ ही बगल वाले बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी सेट कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं आगे वीडियोज़ अपलोड करूं तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन चला जाए। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आपको स्क्रीन पर शो हो रहा होगा, आप सभी को पता है कि 18 सितंबर को cgtet का एग्ज़ाम लिया गया है और उसके बाद से ही जो है नकल का मामला आप लोगों ने ज़रूर सुना होगा। ठीक है, तो इसी के संबंध में जो है न्यूज़पेपर में छपी खबर के अनुसार आप देख सकते हैं कि केंद्राध्यक्ष व शिक्षक करा रहे थे नकल, होगी कार्यवाही, इसके बारे में की गई है। तो इसका जो है आगे का प्रोग्रेस क्या है आप देख सकते हैं यहाँ पर कि केंद्राध्यक्ष को निलंबित भी किया जा सकता है और इसके अलावा हालांकि यह जाँच रिपोर्ट कलेक्टर के अलावा जशपुर कलेक्टर को भी भेजी जाएगी और यहाँ पर सोमवार जांच रिपोर्ट सौंपी जाएगी। कहा जा रहा है कि इसमें केंद्राध्यक्ष के खिलाफ निलंबन की कार्यवाही भी की जा सकती है। सभी दोषियों पर कार्यवाही की अनुशंसा की गई है। तो इस तरह की बातें यहाँ पर की गई है। यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ बताया जा रहा है कि जब नकल होने की जानकारी मिली तो स्कूल में नकल प्रकरण भी बनाया गया, लेकिन दबाव आने के बाद उस प्रकरण को दबा दिया गया था। बताया जाता है कि जिस अभ्यर्थी युवती के परिजन ने जो है ये दबाव बनाया था। तो इस तरह की बातें इस खबर के हिसाब से की जा रही है। यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर देख सकते हैं कि ज़िले में, ठीक है, ज़िले से चौंतीस हज़ार अभ्यर्थियों ने शिक्षक बनने के लिए यह परीक्षा दी थी। तो ये जो है रायगढ़ ज़िले की बात की जा रही है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि जैसे ही वो परीक्षा कंडक्ट हुआ था उसके बाद कुछ अभ्यर्थियों ने जो है नकल कराए जाने की शिकायत वहाँ पर की थी। कलेक्टर से जो है नकल कराए जाने की शिकायत वहाँ पर की गई थी। और यहाँ पर जो है जांच में कुछ इस तरह की बातें सामने आई कि एक युवती को जो है धोखाधड़ी और नकल के सहारे शिक्षक बनाने में कुछ लोग लगे हुए हैं और लड़की को नकल कराने के लिए केंद्राध्यक्ष, पर्यवेक्षक, शिक्षिका पर्यवेक्षक शिक्षिका टेट पास कर चुके स्टूडेंट ने जो है रैकेट बना करके यह नकल करा रहे थे। तो इस तरह की बातें सामने आई हैं जो कि अपने आप में एक बहुत ही एक तरह से शर्मनाक बात आप कह सकते हैं कि जहां पर हज़ारों लाखों स्टूडेंट उस दिन जो है ईमानदारी से परीक्षा दिला रहे थे cgtet क्रैक करने के लिए, तो वहीं पर इस तरह की बातें भी सुनने में आती हैं जो कि अपने आप में एक बहुत ही अचंभित करने वाला, बहुत ही शर्मनाक काम है। ठीक है, तो जैसे ही vacancy की घोषणा की गई है तो कुछ ऐसे दल भी ज़रूर एक्टिव हो जाते हैं, हर बार देखा जाता है, जो इस तरह से अनुचित कार्य करके जो है जॉब लेने की कोशिश यहाँ पर करते हैं। तो फिलहाल इस तरह की ये रिपोर्ट थी कि जो है कुछ रिपोर्ट यहाँ पर सौंपी जा चुकी है और नकल की जानकारी मिली थी, जिसको प्रथम दृष्टया जो है सही पाया गया है, जांच में सही पाया गया है, इसके बारे में यहाँ पर दिया गया है। और जिस तरह की भी कार्यवाही होनी रहेगी उचित प्रकार से वो कार्यवाही उनके हिसाब से की जाएगी। अब चलिए दोस्तों बात करते हैं vacancy के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कॉलेजों में प्राध्यापकों के पाँच सौ पंचानवे पदों पर जल्द ही भर्ती की जाएगी और इसके संबंध में आप देख सकते हैं कि आ, क्या आ, क्या कहा गया है उच्च शिक्षा मंत्री उमेश पटेल जी के द्वारा। यहाँ पर देख सकते हैं कि प्राध्यापकों के पाँच सौ पंचानवे पदों पर भर्ती के लिए जल्द ही नए सिरे से विज्ञापन जारी होंगे। इन नियमों में जो भी विसंगतियां थी उन्हें दूर कर लिया गया है, क्योंकि काफ़ी विसंगतियों की वजह से ही इसको रोका गया है, क्योंकि ये जो है पाँच सौ पंचानवे पदों पर पहले भी इस भर्ती को जारी किया गया था, परंतु यहाँ पर वही चीज़ें दी गई हैं कि विसंगतियों की वजह से इसको फिर से वहाँ पर स्थगित कर दिया गया था। संशोधन प्रस्ताव राज्य शासन को भेजा जा रहा है और इसके बाद जो है इसकी vacancy जारी की जाएगी। लेकिन यहाँ पर सबसे जो है महत्वपूर्ण और सबसे अच्छी बात यह कही गई है कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अनुमान है कि अगले वर्ष तक फिर से 800 से अधिक पदों पर भर्ती हो सकती है। अब ये भर्ती क्यों होगी? ये भर्ती इस वजह से होगी कि जब जो है सहायक प्राध्यापकों का प्रमोशन होगा और उनका सह प्राध्यापकों में जब उनको प्रमोट किया जाएगा तो सहायक प्राध्यापकों के पद भी वहाँ पर खाली होंगे। ठीक है, तो उन्हीं बातों को यहाँ पर बताया गया है। जैसे यहाँ देख सकते हैं कि पहली बार प्रदेश में प्राध्यापकों के पद पर सीधी भर्ती की जाएगी। इसके बाद सहायक प्राध्यापकों को सह प्राध्यापक बनाने के लिए विभाग में पदों का सेटअप बनाया गया है। अब जब सह प्राध्यापक बनाए जाएंगे तो देख सकते हैं कि 10 वर्षों में सहायक प्राध्यापक के तौर पर सेवारत शिक्षकों को सह प्राध्यापक बनाने का निर्णय लिया गया है। वहीं कॉलेज में सह प्राध्यापक के पद भी होंगे। ठीक है, तो सहायक प्राध्यापक के सह प्राध्यापक बनेंगे जब सहायक प्राध्यापक, तो सेटअप में सहायक प्राध्यापकों के पद की रिक्तियां जो है बढ़ जाएंगी। और वही अनुमान लगाया जा रहा है कि 800 से भी अधिक पदों पर अगले साल तक जो है अगले वर्ष तक फिर से इसमें भर्तियां की जाएंगी। तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि पाँच सौ पंचानवे पद यानी कि लगभग 600 पदों पर ये, ये जो है बहुत ही जल्द आप लोगों को भर्ती देखने को मिलेगी प्राध्यापक के पद पर 600 पदों पर। इसके अलावा अगले साल तक 800 पदों पर जो है भर्ती आपको देखने को मिलेगी। यानी कुल मिलाकर के आप कह सकते हैं कि लगभग 1400 पदों पर उच्च शिक्षा विभाग में पुनः भर्ती होने की फिर से प्रक्रिया जो है शुरू कर दी गई है। अब आगे इसके लिए जो भी अपडेट मिलता है तो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके आप लोग जरूर रख लीजिएगा। आज का ये वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो अगर थोड़ा भी पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर अपने सभी दोस्तों तक जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।